इस वक्त की बड़ी खबर ये कि BSP सुप्रीमो मायवती ने खुद अपने ही सांसद दानी सली को पार्टी से बहर का रास्ता दिखा दिया आपको तादे दानी सली चर्चा का विसे तब बने थे जब भरी लोकसवा के अंदर BJP सांसद रमेज बिदूरी ने उनके खिलाफ अंगामा मज गया और इस पूरे मामले के गरमाय जाने के बाद खुद कॉंग्रेश सांसद राहूल गांदी उनके समर्तन में खुल कर नजर आए और उनके घर उनसे मुलाकात करने भी पहुचे इस पूरे मामले के ठंडे हो जाने के बाद अब BSP के तरफ से एक बड़ा फ कासन के विरुद जाकर कोई भी बयानवाजी वा किरतियादी ना करें परन्तु इसके बाद भी आप लगातार पार्टी के विरुद जाकर किरतिय कारे करते आ रहे हैं यहां आपको ये भी अवगत कराना उचित होगा कि संदुज अठारा तक आप स्री देव गोला जी की ज चुनाब के नतीजों के आने के बाद स्री देव गोला जी के अनुरुद पर आपको अमरोहा से भौजन समाज पार्टी के प्रिचासी के रूप में टिकट दिया गया और इस टिकट के दिये जाने के पूफ श्री देव गोला जी ने ये आस्वासन दिया था कि आप भौज पी की सदिस्ता ग्रहन कराई गई थी और अमरोहा से चुनाब लड़ा कर तता जिता कर लोकसवा में भीजा गया परंतु आप अपने दिये गए आस्वासनों को भूल कर पार्टी विरोधी गति वीडियो में लिप्ट हैं अधा अब पार्टी के हित में आपको बहुजन सम पाल प्रभाप से निलंबीत किया जाता है ये लेटर राश्टी एमा सचीफ सतीश चंद मिस्रा द्वारा दानी सली के नाम लिखा गया है लेकिन इस लेटर में ये साब तोर पर जानकारी नहीं दी गई है कि किन पार्टी विरोधी गति वीडियो में दानी सली ने भाग ल जिसके बाद पार्टी को ये बड़ा फैसला उनको सुनाना पड़ा इस पूरी खबर पर आपकी क्या रहा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो के बारे में आपकी क्या रहा है कमेंट करना ना भूलें